नमस्कार दोस्तों, राजकुमार अपने समय के बड़े एक्टर्स में गिने जाते थे, लेकिन उनका घमंड भी हमेशा चर्चा का विषय रहता था। मैंने इस पे एक वीडियो भी बनाई थी, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि एक बार चुलमान दादू राजकुमार से पंगा ले बैठा तो राजकुमार ने दादू की ऐसी इंसल्ट की कि अपनी ही पार्टी में बोलती बंद हो गई। यह किस्सा है उस समय का जब चुल्लू दादू मैंने प्यार किया की सक्सेस से रातों रात फेमस हो गया था। तो डायरेक्टर सूरज बड़जात्या ने एक सक्सेस पार्टी रखी और बॉलीवुड के ज़्यादातर भांडों और नचनियों को इनवाइट किया, जिनमें राजकुमार भी पार्टी में शामिल थे। सूरज बड़जात्या सभी मेहमानों को चुलमान दादू से मिलवा रहा था। नंबर आया राजकुमार का। चुलमान दादू अपनी फिल्म, पहली फिल्म, उसकी सक्सेस की खुमारी में था, पूरी तरह से डूबा हुआ था। उसने फटाक से कहा, ये कौन है? राजकुमार के लिए। इतना सुनते ही Raajkumar Ka Gus sa भी सातवें आसमान पर पहुंच गया। राजकुमार ने तुरंत कहा, बरखुरदार, मैं कौन हूं ये अपने बाप सलीम खान से पूछना। मैं वो हूं जिसके सामने तुम्हारा बाप भी हाथ जोड़कर दुआ सलाम करता है। चुलमान ने जब देखा कि ताऊ तो पहले से ही भरा बैठा है, तो सूरज बड़जात्या के कहने पर उसने जो है बिना देर किए माफ़ी मांगी और कहा कि मैं आपको जानता हूँ, पहचानता हूँ, मैंने आपकी बहुत सारी फिल्में देखी हैं, लेकिन मैं अपनी फिल्म की सक्सेस के नशे में थोड़ी सी सफ़ेद पुड़िया चाट के मदहोश हो गया था। कृपया करके मुझे माफ़ी प्रदान करें। आपका आज्ञाकारी चुल्लू चुलमान खान। अब ये एप्लीकेशन टाइप लग रही है ना, छोड़ो। चुलमान की बदतमीजी और माफ़ी के बाद भी ये विवाद यहाँ पर ख़त्म नहीं हुआ था। घर जाके राजकुमार ने सलीम खान को फ़ोन पर कहा कि अपने बेटे को थोड़े संस्कार भी सिखाओ, सारा दिमाग हेलन में मत लगाओ। सलीम खान को लगा कि उसके लाडले बेटे की गुंडागर्दी से, उसकी बदतमीजी से उसका करियर शुरू होने से पहले ही खत्म ना हो जाए, तो उसने अगले दिन चुलमान दादू की गुद्दी पकड़ी और राजकुमार के घर ले जाकर फिर से माफ़ी मंगवाई। तब जाके ये मामला शांत हुआ। चुलमान आज भले ही अपने आप को तुर्रम खान समझता हो, लेकिन इस घटना के बाद जहां राजकुमार दिख जाते वहां से चुलमान दादू पतली गली से खिसक लेता था। राजकुमार के गुस्से का बस यही एक किस्सा अच्छा लगता है, बाकी तो उनका घमंड बेवजह ही दिखता था।